वो कववा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी पार रहा है यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं यह वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर करीब पहुंच जानकर मुझे उसके इलागे के पास से एक शॉर्टकट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मोगली मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा है सबसे पका हूँ आम कौन सा है वैसे चू कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया ये शाष में बहुत राजिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू फैला रहा है मुगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं वो हरजीद के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बु छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बुदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बद्बु की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बुन नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला लाली कुछ का हो सामने आओ यहां क्या देखो अच्छा शॉटकर था अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो यह हरजीत की बद्बु की वज़े से है हरजीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्बु मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जर लग रहा है जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ मैं आपकी शिकार करने में मदद करूंगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझ से दूर हो मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हर जी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हर जी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेड़ियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही ठबाके ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूंडना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडिये के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोड़ चुके है पर हे अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका में लेगा उपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए हैं पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाएए वाई तरफ वहां नीचे आगे अरे महीं नाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से नीच पेसे अहां नहीं नीचे पीज में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो टूइटी हां नहीं जब तुम दो कोगी मैं रुकूंगी संभ़कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते विस्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तब पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सब फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है इतनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबुदार जान वरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर पूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मजा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी तुभी यकीन ह हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी निम्बू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आँखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला, लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को जड़ी, वहा रहा है यह शतान कहा चले गए, उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है, वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, यह वो नहीं हो सकता, किसे भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है, हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शॉर्ट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट, खुबसूरत है, इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं, इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है वैसे, चू कर देखो, यह वाला जादा मुलायम है, यह जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया, यह शर्ष में बहुत रादिष्ट है, वो चारो तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है, खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी, इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें साउधान रहना होगा, अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा, बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ का हो, साम्ने आओ यहां, क्या, देखो अच्छा शौट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल्द लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं सदू रहो, मरियल सियार कहिंके ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हर जी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हर जीत से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस करफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है यह कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो भेडियों के बच्चे कहां है उन्हें ढूंडना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है बस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर भी उन्हें खोच चुके है अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा ऊपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओबू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए मौच्छे पे हुए हैं पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रियाचील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंडती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये के बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे सीधा जाईए बाई तरफ आगे आगे अरे नहीं डाई तरफ नीचे उपर दूसरी तरफ से पीच मेंसे अहां नहीं नीचे पीच मेंसे तुम अपनी बखवाज जल्दी बंद करो टूइटी हां नहीं जब तुम लोगों की मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या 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 किसी पर भरोसा कर सकता हूं मैं कापतेवे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूं मेरे पीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहो तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो यह तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शियर खान तो तुम यहा हो मेरी नज़रों से दूर हो जाओ दूर नाला एकना का यार और वो बढ़बोला पंची कहão है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नज़र रखनी चाहिए उस पर मैं नज़र रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूं कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर ज़ील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी वा रहा है यह शादान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं यह वो नहीं हो सकता किसे भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसकी जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आरा सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे चू कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया, ये शर्ष में बहुत शादिष्ट है वो चारो तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला लाली कुछ का हो सामने आओ यहां क्या देखो अच्छा शॉटकर था अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो यहरजीत की बद्भू की वज़े से है हरजीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा मैं आपकी शिकार करने में मदद करूंगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझ से दूर हो मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हरजी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओँ ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही ठबाकी ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूंडना शुरू करो नालायक मेरा अफर अभी भी खुला है बॉस आज का खास आफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेड़ी के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोड़ चुके है पर हेई अगर आपको भूख नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका में लेगा उपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए है पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बेहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंदती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगर टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक समने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाए बाई तरफ वहां नीचे आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे ओपर दूसरी तरफ से नीच में से अहां नहीं नीचे पीज में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो टूइटी हां नहीं जब तुम दो कोगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता हो गया और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर पूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मजा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुभी यकीन ह हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को चल्दी वह रहा है यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं यह वो नहीं हो सकता किसे भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा सबसे पका हूँ आम कौन सा है वैसे छू कर देखो यह वाला जादा मुलायम है यह ज़रूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रियो यह शाष में बहुत रादिष्ट है वो चारो तरफ बदबू पहला रहा है मौगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके हैं बाला लाली कुछ कहो साम्याओ यहां क्या देखो अच्छा शोट कर था अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है ये खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम में बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आऊ हार जी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बत्बू नहीं आ रही है यह बत्बू हर जी नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी वहांसे बद्बू आ रही है ओ ठीक है यह कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही तबाके यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहां है उन्हें ठूड़ना शुरू करो नालायक मेरा अफरा भी भी खुला है बॉस एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोच चुके है पर हेई अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हाँ बताओ बू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए मौच छपे हुए है पर मैं उने ढून लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ पकीरा हम यहां से चौत ही बार गुजर रहे हैं मुपदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे सीधा जाएए बाई तरफ वहाँ नीचे आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे उपर दूसरी तरफ से पीच पेसे अहां नहीं नीचे पीच में से तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी हां नहीं जब तुम लोगोगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे किताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सुर था कि ये एक जानवर की सुख खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो हम बज गये क्या तुम कुछ सुंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सुंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सुंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवगूफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बद्बुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बद्बू नहीं आएगी और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचाने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जर्दी, वो आ रहा है ये शदान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है वैसे छू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये शाच में बहुत स्वाधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बता से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पैचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्याओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉटकत था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बदभू की वज़े से है हरजीत? तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बदभू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो बेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आऊ हर जी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई पत्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हर जी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है ओ ठीक है ये कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाकी ये बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वह भेडियों के बच्चे कहा है? उन्हें ढूंडना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है बास आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडिय की बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोट चुके है पर हेई, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे है मैं और किता है वो हाँ, बताव कहा है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए हैं, पर मैं उने ढूण लूँगा यही बहतर होगा वहाँ ज़रने के पास कुछ है वहाँ नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वह बदमाज फेड़िये के बच्चे एक जगर टिकर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहाँ ठीक सामने, जाओ बीछा करो, नाई तरफ सीधे, नाई तरफ सीधा जाईए, नाई तरफ वहाँ नीचे, आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे, उपर, दूसरी तरफ से, पीच में से अहाँ, नहीं, नीचे पीच में से तुम अपनी बखवास चल्दी बंद करो ट्वीटी हाँ, नहीं, जब तुम लोगों की मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं काप तेवे स्यार और एक बडबोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी, शेर खान आसपास ही हो सकता है, बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा, देखो, वो एक पे की तावे से उग रहा है, यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि यह अपनी बडबू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है, यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है, यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक यह बदबू मारता है, पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है, क्या तुमने कहा तीन दिन, जल्दी धुका दो हम बज गये, क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो, यह तो कमाल हो गया, मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी, कितना अच्छा लग रहा है, इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी, शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये, तो क्या होगा, मैरे पास एक आइडिया है, एकतनी जल्दी क्या है, बेवर गुफ बदबुदार जानवरों, मुझे तुम से डर नहीं लगता हो गया, और हमें तुम से डर नहीं लगता है, शेर खान तो तुम यहा हो, मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकर यार, और वो पड़बोला पंची कहा है, वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए, वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा, हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए, उस पर मै मेरे प्यारे फूल, मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ, कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे, करीब से, वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा, इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आ वो कववा जंगल में आ पहुंचा है, और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है, और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है, क्या तुम इन में फर्क बता सकते यो मोगली, अपनी आखे बंद करो, बताओ ये कौन सा फूल है, लाल वाला, अब तुम्हारी बारी, पीला वाला, लाल वाला, हाँ हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं, पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके है, मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को, जल दी, वा रहा है, ये शातान कहा चले गए, उन्होंने मुझे चार बार अपनी नेन से जगा दिया है, हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है, क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया, हाह, वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है, वो हम से ज्यादा दूर नहीं हो सकता, नहीं, ये वो नहीं हो सकता, किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती, चलो, रुको, उस तरफ नहीं जाना है, हम शेर खान के करीब चिंता मत करो, मुझे उसके एलागे के पास से एक शौट कट मालूम है, ये रहा मेरा फेवरेट, हम, खुबसूरत है, इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो, इसके जैसा कुछ नहीं, इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी, मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई, मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा है, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है, वैसे, छू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो, शक्रियो, ये शच में बहुर स्वादिष्ट है, वो चारो तर जांकर बदबु छोड़ता है, तो भी वो इतनी बदबुदार नहीं होती, मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी, इस बदबु की वज़े से मेरी नाक बेकार हो गई है, मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा, अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खु कोच करो, साम्हें आओ, यहां, क्या देखो, अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए है, मुझे दोश मत दो, यह हर जी पुदु पर गया, अब हम खो गए है, हर जीत की बद्बू की वज़े से है हर जीत? तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है ये खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वरना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम में बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजा कुड़ा रहे हो कल्लुकववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूं इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूं एक सौधा मैं आपकी शिकार करने में मदद करूंगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझ से दूर हो मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हरजी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई पद्वू नहीं ही आ रही है ये बाद्वू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताका चली गई है रक्षा के साथ एगा बलू और मैं जा बद्वू और पंडी बूर तक देख सकते हैं पर दार्जी स्कर ओफ डार्जी वहां से बद्वू आ रही है ओ ठीक है ये कैसी बद्वू है मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही टबाके ये बद्वू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूनना शुरू करो नालायक मेरा अफर अभी भी खुला है बस आज का खास उफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भीड़ी की बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोट चुके है पर हेई अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हाँ बताओ बू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए है पर मैं उने ढून लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ पकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगर टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ वीछा करो दाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधा जाए दाई तरफ आगे अन्हीं डाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से बीच में से तुम अपनी बखवाल चल्दी बद करो टुईटी हाँ नहीं जब तुम रुखोगी मैं रुखूँगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते विश्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है यह ज़रूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बु कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बु मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धक्का दो हम बच गया क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो यह तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बदबुदार जानवरों मुझे तुम से डर नहीं लगता हूँ और हमें तुम से डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नज़रों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नज़र रखनी चाहिए उस पर मैं नज़र रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुभी यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचाने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को चल्दी, वह आ रहा है ये शादान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमेंसे भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है वैसे छू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये शाच में बहुत स्वाधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बत्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊंगा फिक्र मत करो रक्षा, बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्ने आओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल्दी यहाँ से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं अस अलाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौदा करने आया हूँ और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझसे दूर हो मरियल सियार कहीं के अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हरजी लाली और बाला कहा है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी वहांसे बद्बू आ रही है ओ ठीक है यह कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही दबाके यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूड़ना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोड़ चुके है अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा ऊपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओबू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए मौच्छ पे हुए है पर मैं उने ढूंड है जो शुक्रियाचील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंडती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेडिये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो दाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधा जाएए बाई तरफ आगे अरे नहीं डाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से पीच मेंसे आहां नहीं नीचे पीच मेंसे तुम अपनी बकवाज जल्दी बंद करो टुमिटी किया मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँज गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बाथनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धका दो हम बच गये क्या तुम कुछ सुम पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सुम पा रहा हूँ मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सुमने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाए तो क्या होगा तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सबको उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आ पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जर्दी, वो आ रहा है ये शदान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट हम, खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है वैसे छू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये शाच में बहुत स्वाधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है, ये हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी, इस बत्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा, अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पैचान पाऊंगा फिक्र मत करो रक्षा, बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्ने आओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉट कर था, अब हम खो गए है, मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है, हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी, मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे टर लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम में बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है, मुझ पर मुझ से दूर हो, मरियल सियार कहीं के ओ, अच्छा? बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी चे नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस तरफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओहु, ठीक है ये कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही डबाकी, ये बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया, मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहां है, उन्हें धूनना शुरू करो, नालायक मेरा अफरा भी भी खुला है, बस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बुरा होगा, एक भेडिय की बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट, आप दू बार उनके करीब पहच्चकर्वियों ने खोड़ चुके है पर हे, अगर आको भूख नहीं लगी है तो, इतनी जल्दी नहीं सबसे होशार, तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो हाँ, बताओबू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए है यही बहतर होगा वहां जरने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो दाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधा जाएए बाई तरफ आगे अरे नहीं दाई तरफ नीचे उपर दूसरी तरफ से पीछ में अहां नहीं नीचे पीज में से तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी हां नहीं जब तुम लोगोंगी मैं रुकूंगी संभल कर डाजी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं मैं कापते वे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूं मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बहार कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँज गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक यह बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बादनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो यह तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है बेवकूफ बदबुदार जानवरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सबको उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुबही यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी बार हाए यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, यह वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शॉर्ट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बदबू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे चू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये शाष में बहुत राजिष्ट है वो चारों तरफ बदबू पहला रहा है मौगली, बाला उन लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला लाली कुछ का हो सांगे आओ यहां क्या देखो अच्छा शौटकत था अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जर लग रहा है मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौदा करने आया हूँ एक सौदा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझे पर मुझे से दू रहो मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हर जी लाली और बाला कहा है वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हर जीत से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से तूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस तरफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही टबाके ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो भेडियों के बच्चे कहां है उन्हें धूंडना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है बस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडिय के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहच कर्वियोंने खोच चुके है पर हेई, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सब से होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो? हाँ, बताओगे हमें, तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखटू होना चाहिए मौच्छे पे हुए हैं, पर मैं उने ढूण लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है, किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रियाचील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं मुपदमाज भेड़िये के बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे? वो रहे वहां, ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे, नाई तरफ सीधा जाईए, बाई तरफ अहां नीचे, आगे अरे नहीं, डाई तरफ नीचे, उपर, दूसरी तरफ से, पीच में से अहां, नहीं, नीचे, पीच में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो, टुमिटी हां, नहीं, जब तुम लोगोंगी मैं रुकूंगी संभ़कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ, मैं कापते विस्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी, शेर खान आजपास ही हो सकता है, बाहर कहां से जाएंगे वो रहा, देखो, वो एक पे की ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो हम बच गये, क्या तुम कुछ सुम पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सुम पा रहा हूँ मैं भी, कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब के सुमने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बनपुदार जान वरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी, वह आ रहा है. यह शदान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है. हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा छुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है. वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं, यह वो नहीं हो सकता. किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती. चलो. रुको, उस तरफ नहीं जाना है. हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे. मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई. मौगली, मेरी मदद करो. समझ नहीं आरा है. सबसे पका हुआ हम कौन सा है? वैसे, चूँ कर देखो. यह वाला जादा मुलायम है. यह जरूर पक गया होगा. चाहो तो इसे खा सकते हो. चक्रिया, यह शर्ष में बहुत राजिष्ट है. वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है. मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं. खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है. हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती. मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूँगी? इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है. मेरी भी, हमें साउधान रहना होगा. अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊँगा. फिक्र मत करो, रक्षा. बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके हैं. बाला, लाली, कुछ कहो, सान्याओ. यहाँ. क्या? देखो. अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए है. मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्भू की वज़े से है. हरजीत? तुम मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है. हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है. मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है. चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी. मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता. मुझे जर लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो. तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो. कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान. आपका नाम जंगल के बहार भी फ्याल गया है. मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ. एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा, और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे. मैं… मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो. देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है, मुझ पर. मुझसे दूर हो, मरियल सियार कहीं के? ओ अच्छा? बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ. हरजी, लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो. यह केला तो पुरी तरह सड़ गया है. इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है. यह बद्बू हरजी से नहीं आ रही है. उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है. ओके, अलग-अलग हो जाते हैं. बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा. बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है. और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं. और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता. चील! डार्जी! इस तरफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है. ओ, ठीक है. यह कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही. टबाके, यह बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया, मालिक. सच में. वह भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें धूनना शुरू करो, नालायक. मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस. आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा. एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट. आप तो बारून के करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके हैं. पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है, तो… इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार. तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा. उपर चड़ जाईए. हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं. बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओ कहां है. तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए. वो चिपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा. यही बहतर होगा. वहां ज़रने के पास कुछ है. वहां नीचे है. किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे. मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ. इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं. वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते. बच्चे? वो रहे वहां. ठीक सामने. जाओ. पीछा करो. नाई तरफ. सीधे. दाई तरफ. सीधे जाए. बाई तरफ. अहां नीचे. आगे. अरे नहीं दाई तरफ. नीचे. ऊपर. दूसरी तरफ से. पीच में से. अहां. नहीं. नीचे. पीच में से. तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो, टुईटी. हां. नहीं. जब तुम दो कोगी, मैं रुकूंगी. संभल कर डागी. क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं? मैं काप तेवे स्यार और एक पडबोले पंची के साथ पस गया हूं. मेरे पीचे आओ. जल्दी. शेर खान आसपास ही हो सकता है. बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा. देखो. वो एक पे किताने से उग रहा है. यह जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँज गया होगा. चलो इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि यह अपनी बद्बू कहीं और फैलाए. मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है. यह सुमात्रा का एक बड़ा असा फूल है. यह अपने घर से दूर आ गया. खिलने के तीन दिन बाद तक यह बद्बू मारता है. पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है. बातनी लेसन का वक्त नहीं है. क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धका दो. हम बज गये. क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया. मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं. मैं भी. कितना अच्छा लग रहा है. इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी. शेर खान की भी. अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मैरे पास एक आइडिया है. एतनी जल्दी क्या है? बेवकूफ बदबुदार जान वरो. मुझे तुमसे डर नहीं लगता. और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान. तो तुम यहा हो. मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकार. यार! और वो पड़बोला पंची कहा है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए. वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए. उस पर मैं नजर रखूंगी. आ, मेरे प्यारे फूल! मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ. कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे. करीब से. वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा. इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी. तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू? वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है. मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा. इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है. और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है. क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो. बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला. अब तुम्हारी बारी. पीला वाला, लाल वाला. हाँ, हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं. माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं, पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं. मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को… जड़ी, वार रहा है. ये शदान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है. हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है, वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं, ये वो नहीं हो सकता, किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती. चलो! रुको, उस तरफ नहीं जाना है, हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे. चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौक कट मालूम है. ये रहा मेरा फेवरेट, हम, खुबसूरत है, इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो. इसके जैसा कुछ नहीं, इसमेंसे भी वही बदबू आ रही है, जो वहां आ रही थी. मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई. मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआं कौन सा है? वैसे, छू कर देखो, ये बाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो. शक्रिया, ये शाष में बहुत रादिश्ट है, वो चारों तरफ बदबू पहला रहा है. मौगली, बाला उन लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं. खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है. हरजीत जब भी भयांकर बदबू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती है. मैं अपने बच्चों को कैसे धुंडूँगी? इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है. मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा. अगर मैं खुद से ही टक्रा गया, फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊंगा. फिक्र मत करो रक्षा, बाला और लाली को धुड़ने के और भी तरीके हैं. बाला, लाली, कुछ कहो, साथ में आओ. यहां, क्या? देखो. अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए हैं. मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बदभू की वज़े से है. हरजीत? तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है. हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब हैं. मुझे यकीन है, यह खतरनाक बदभू मरे हुए जानवरों से आ रही है. चुप रहो वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी. मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता. मुझे टर लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो. तुम में बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो. कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान. आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है. मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ. एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा, और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे. मैं? मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो. देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है, मुझ पर. मुझ से दूर हो, मरियल सियार कहीं के? ओ अच्छा? बस करो टबाकी, मेरे पीछे आओ. हरजी, लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो. यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है. इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है. यह बद्बू हरजी चे नहीं आ रही है. उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है. ओके, अलग-अलग हो जाते हैं. बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा. बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है. और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं. और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता. चील, डार्जी! इस तरफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है. ओ, ठीक है. यह कैसी बद्बू है? मुझो इन बेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही. टबाके, यह बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में. वह भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें ढूंडना शुरू करो, नालायक. मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस. आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा. एक भेडिय के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट. आप दू बारून के करीब पहच्च कर्वियोंने खोच चुके हैं. पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है, तो… इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार. तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा. उपर चड़ जाईए. हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं. बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओबू कहां है. तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए. वो चिपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा. यही बहतर होगा. वहाँ ज़रने के पास कुछ है. वहाँ नीचे है. किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे. मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ. इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं. वो बदमाज भेड़िये के बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते. बच्चे? वो रहे वहाँ. ठीक सामने. जाओ. पीछा करो. नाई तरफ. सीधे, दाई तरफ. सीधे जाईए, बाई तरफ. वहाँ नीचे, आगे. अरे नहीं, दाई तरफ. नीचे, उपर, दुसरी तरफ से, पीच मेंसे. अहा, नहीं, नीचे, पीच मेंसे. तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो, ट्वीटी. हाँ, नहीं, जब तुम रुखोगी मैं रुखूँगी. संभल कर डागी. क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं कापते भी स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ. मेरे पीचे आओ. जल्दी, शेर खान आजपास ही हो सकता है. बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा, देखो, वो एक पे की ताड़े से उग रहा है. यह ज़रूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा. चलो, इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि यह अपनी बद्बू कहीं और फैलाए. मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है. यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है. यह अपने घर से दूर आ गया. खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बू मारता है. पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है. बातनी लेसन का वक्त नहीं है. क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो. हम बज गये. क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया. मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूँ. मैं भी. कितना अच्छा लग रहा है. इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी. शेर खान की भी. अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये, तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है. एक तनी जल्दी क्या है? एवर गूफ बनपुदार चान वरो, मुझे तुमसे डर नहीं लगता हूँ. और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान. तो तुम यहा हो. मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाका. यार, और वो पड़बोला पंची कहा है, वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए. वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए. उस पर मैं नजर रखूंगी. आ, मेरे प्यारे फूल, मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ. कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे, करीब से. वो जरूर झील के पास पहुँच गया होगा. इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी. तुभी यकीन है, हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं, बलू. वो कववा जंगल में आप पहुचा है, और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है. मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा. इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी निम्बू जैसी है, और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असी डिक है. क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो, मोगली? अपनी आखे बंद करो. बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला? अब तुम्हारी बारी. पीला वाला, लाल वाला. हाँ, हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं. माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं, पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं. मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को. चल्दी, वार रहा है. ये शेतान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है. हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा छुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है. वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं, ये वो नहीं हो सकता. किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती. चलो. रुको, उस तरफ नहीं जाना है. हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे. चिंता मत करो. मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है. ये रहा मेरा फेवरेट. हुम, खुबसूरत है. इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो. इसके जैसा कुछ नहीं. इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी. मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई. मौगली, मेरी मदद करो. समझ नहीं आरा, सबसे पका हुआ हम कौन सा है. वैसे, छू कर देखो, ये बाला जादा मुलायम है. ये जरूर पक गया होगा. चाहो तो इसे खा सकते हो. शक्रिया, ये शाष में बहुत राजिष्ट है. वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है. मोगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है. नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं. खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है. हरजीत जब भी भयांकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती है. मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है. मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा. अगर मैं खुद से ही टक्रा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊंगा. फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके हैं. बाला, लाली, कुछ कहो, सामने आओ. यहां. क्या? देखो. अच्छा शॉट कर था. अब हम खो गए हैं. मुझे दोश मत दो. यह हरजीत की बद्भू की वज़े से है. हरजीत? तो मजाग कर रहे हो. वो मीलो दूर है. हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है. मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आरी है. चुप रहो वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी. मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता. मुझे ज़र लग रहा है. मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालों. तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो. कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान. आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है. मैं से लाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ. एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा, और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे. मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो. देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है. मुझ पर. मुझसे दू रहो. मरी अलसी आर कहीं के. ओ अच्छा? बास करो टबाकी. मेरे पीछे आओ. हरजी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गये, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो. ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है. इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है. ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है. उसकी भी सूंगने की ताकत चली गई है. ओके, अलग-अलग हो जाते हैं. बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा. बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है. और पंची, पंची, वो उपर से दूर-दूर तक देख सकते हैं. और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता. चील, डार्जी. इस तरफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है. ओ, ठीक है. ये कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही. टबाके, ये बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया, मालिक. सच में. वो भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें धूड़ना शुरू करो, नालायक. मेरा अफर अभी भी खुला है, बास. आज का खास अफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा. एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट. आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोड़ चुके हैं. पर हे, अगर आपको भूख नहीं लगी है, तो… इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार. तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा. उपर चड़ जाईए. हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं. बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओ पू कहां है. तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो, ना? तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए. वो छपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा. यही बहतर होगा. वहां ज़रने के पास कुछ है. वहां नीचे है. किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे. मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ. इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं. वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते. बच्चे? वो रहे वहां. ठीक सामने. जाओ. पीछा करो. नाई तरफ. सीधे. दाई तरफ. सीधा जाएए. बाई तरफ. अहां नीचे. आगे. अरे नहीं दाई तरफ. नीचे. उपर. दूसरी तरफ से. पीछ में से. अहां. नहीं. नीचे. पीछ में से. तुम अपनी बखवास चल्दी बद करो, टुईटी. हां. नहीं. जब तुम रुखोगी, मैं रुखूँगी. संभल कर डागी. क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं? मैं कापतेवे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूं. मेरे पीछे आओ. जल्दी, शेर खान आसपास ही हो सकता है. बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा. देखो, वो एक पेर की ताने से उग रहा है. यह ज़रूर नदी में बहकर यहां तब पाँच गया होगा. चलो, इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि यह अपनी बड़बू कहीं और फैलाए. मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है. यह सुमात्रा का एक बड़ा सब फूल है. यह अपने घर से दूर आ गया. खिलने के तीन दीन बाद तक यह बदबू मारता है. पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है. बातनी लेसन का वक्त नहीं है. क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो. हम बज गये. क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया. मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं. मैं भी. कितना अच्छा लग रहा है. इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी. शेर खान की भी. अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है. एक तनी जल्दी क्या है? बेवकूफ बदबुदार जान वरो, मुझे तुमसे डर नहीं लगता. और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान. तो तुम यहां हो. मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकर यार. और वो पड़बोला पंची कहां है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए. वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए. उस पर मैं नजर रखूंगी. आ, मेरे प्यारे फूल, मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ. कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे, करीब से. वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा. इसे पहनने के बाद हमें बदबु नही नहीं रुख सकते हैं, बोलू? अपनी आखें बंद करो. बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला. अब तुम्हारी बारी. पीला वाला, लाल वाला. हाँ, हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं. माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं, पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं. मैं हाँ, हाँ, हरजीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? हाँ, वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है, वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं, ये वो नहीं हो किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती. चलो. रुको, उस तरफ नहीं जाना है, हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे. चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास एक शौक कट मालूम है. ये रहा मेरा फेवरेट. हुम, खुबसूरत है. इसके जैसा क पका हुआ हम कौन चा है? वैसे, चू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है. ये जरूर पक गया होगा. चाहो तो इसे खा सकते हो. शक्रिया, ये शाष में बहुआ शादिष्ट है. वो चारो तरफ बद्बू पहला रहा है. मोगली, बाला और लाली तुमारे साथ नहीं ह वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं. खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत कुस्से में है. हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती. मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है. मेरी भी. हमें सावधान रहना होगा. अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा. फिक्र मत करो रक्षा. बाला और लाली को ढूडने के और भी तरीके हैं. बाला, लाली कुछ कहो, सामे आओ. यहाँ. क्या? देखो. अच्छा शोट कर था. अब हम खो गए हैं. मुझे दोश मत दो. यह हरजीत की बद्बू की वज़े से हैं. हरजीत? तुम मजाग कर रहे हो. वो मीलो दूर है. हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब हैं. मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है. चुप रहो वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी. मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता. तुम में बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो. कल्लू काववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान. आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है. मैं इसलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ. एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा, और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे. मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो. देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है. मुझ पर. मुझ से दू रहो, मरियल सियार कहीं के. ओ, अच्छा. बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ. हरजी, लाली और बाला कहां है? वो बचकर भाग गये, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो. ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है. इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है. ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है. उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है. ओके, अलग-अलग हो जाते हैं. बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा. बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है. और पंची, पंची, वो उपर से दूर-दूर तक देख सकते हैं. और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता. चील, डार्जी. इस तरफ डार्जी? वहांसे बद्बू आ रही है. ओ, ठीक है. ये कैसी बद्बू है? मुझो इन बेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही. टबाके, ये बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया, मालिक. सच में. वह भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें धूड़ना शुरू करो, नालायक. मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस. आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा. एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट. आप दू बारून के करीब पहच्च कर्वियों ने खूच चुके हैं. पर हे, अगर आपको भूख नहीं लगी है, तो… इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार. तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा. उपर चड़ जाईए. हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं. बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओबू कहां है. तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए. मोच चिपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा. यही बहतर होगा. वहाँ ज़रने के पास कुछ है. वहाँ नीचे है. किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे. मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ. इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं. वो बदमाज भेड़िये के बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते. बच्चे? वो रहे वहाँ. ठीक सामने. जाओ. पीछा करो. नाई तरफ. सीधे, दाई तरफ. सीधे जाईए. बाई तरफ. वहाँ नीचे, आगे. अरे नहीं, दाई तरफ. नीचे, उपर. दूसरी तरफ से, बीच में से. अहां, नहीं, नीचे. बीच में से. तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो, ट्वीटी. हां, नहीं, जब तुम लोगोंगी, मैं रुकूंगी. संभल कर डागी. क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ. मेरे पीचे आओ. जल्दी, शेर खान आजपास ही हो सकता है. बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा. देखो, वो एक पे की ताने से उग रहा है. ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा. चलो, इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि अपनी बद्बु कहीं और फैलाए. मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है. ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है. ये अपने घर से दूर आ गया. खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बु मारता है. पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है. बातनी लेसन का वक्त नहीं है. क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो? हम बच गये. क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? ये तो कमाल हो गया. मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूँ. मैं भी. कितना अच्छा लग रहा है. इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी. शेर खान की भी. अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है. एतनी जल्दी क्या है? बेवर गूफ बनपुदार जान वरो, मुझे तुमसे डर नहीं लगता. और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान. तो तुम यहा हो. मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकार. यार, और वो पड़बोला पंची कहा है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए. वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए. उस पर मैं नजर रखूँगी. आ, मेरे प्यारे फूल. मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ. कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे. करीब से. वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा. इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी. और चारों तरफ चक्कर लगा रहा है. मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा. इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है. और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है. क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो. बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला? अब तुम्हारी बारी. पीला वाला, लाल वाला. हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं. माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं, पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं. मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को. चल्दी, वार रहा है. ये शादान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है. हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है. वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं, ये वो नहीं हो सकता. किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती. चलो. रुको, उस तरफ नहीं जाना है. हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे. चिंता मत करो. मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है. ये रहा मेरा फेवरेट. खुबसूरत है. इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो. इसके जैसा कुछ नहीं. इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी. मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई. मौगली, मेरी मदद करो. समझ नहीं आ रहा है, सबसे पका हुआ है. वैसे, चू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है. ये जरूर पक गया होगा. चाहो तो इसे खा सकते हो. चक्रिया, ये शर्ष में बहुत राजिष्ट है. वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है. मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है. नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं. खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है. हरजीत जब भी भयांकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती है. मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बद्बू की वजए से मेरी नाग बेकार हो गई है. मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा. अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बूने ही पहचान पाऊंगा. फिक्र मत करो रक्षा, ब अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए है. मुझे दोश मत दो, ये हरजीत की बद्बू की वजए से है. हरजीत? तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है. हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है. मुझे यकीन है, ये खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है. चुप रहो वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी. मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता हुआ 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 तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो. कल्लु का हुआ आपकी सेवा में हाजिर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बहर भी फ्याल गया है. मैं इसलाके में रहना चाहता हुआ हूँ इसलिए आपके साथ सौदा करने आया हूँ. एक सौदा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझसे दू रहो मरियल सियार कहीं के अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हर जी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हर जी नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इसतर अफर डार्जी आहो, वाहँसे बद्बू आ रही है ओो ठीक है आह, ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेडीओ के बच्चों के खुझबू नहीं मिल रही तबाकी ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूंडना शुरू करो नालायक मेरा अफर अभी भी खुला है बॉस आज का खास आफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेड़ी के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोड़ चुके है पर हेई अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका में लेगा उपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए हैं पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंदती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगर टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाए बाई तरफ वहां नीचे आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से नीच में से अहां नहीं नीचे पीज में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो टूइटी हां नहीं जब तुम दो कोगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं मैं कापते वे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूं मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बदबू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूं कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बदबू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है इतनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबुदार जान वरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता हो गया और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बद्वुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बद्वु नहीं आएगी तुभी यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी वा रहा है यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुड़ा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, यह वो नहीं हो सकता किसे भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बदबू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मोगली, मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे चू कर देखो, यह वाला जादा मुलायम है यह जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, यह शाष में बहुत राजिस्ट है वो चारों तरफ बदबू पहला रहा है मोगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्ने आओ यहां, क्या, देखो अच्छा शौट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझ से दू रहो, मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस तरफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है ये कैसी बद्बू है? मुझो इन बेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, ये बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वह भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें धूड़ना शुरू करो, नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बुरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्त आप दू बारून के करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके है, पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार, तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं, बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा, वेल, कहां है वो हां, बताओ पू कहां है, तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना, तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए हैं, पर मैं उन्हें ढूंड लूँगा, यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है, वहां नीचे है, किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे? वो रहे वहां, ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे, दाई तरफ सीधा जाईए, बाई तरफ वहां नीचे, आगे अरे नहीं, दाई तरफ नीचे, उपर, दूसरी तरफ से, बीच में से अहां, नहीं, नीचे बीच में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो, टुईटी हाँ नहीं जब तुम रुखोंगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते भी स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे के ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पांच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बु कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बु मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है ये तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बच गये ये तुम कुछ सुम पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सुम पा रहा हूँ मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सुमने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बनपुदार जान वरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक ना कर यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी, वो आ रहा है. यह शादान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है. हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा छुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है. वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं, यह वो नहीं हो सकता. किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती. चलो. रुको, उस तरफ नहीं जाना है. हम शेर खान के करीब पहुंच जाएंगे. चिंता मत करो. मुझे उसके इलागे के पास से एक शॉर्ट कट मालूम है. यह रहा मेरा फेवरेट. हम, खुबसूरत है. इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो. इसके जैसा कुछ नहीं. इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी. मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई. मौगली, मेरी मदद करो. समझ नहीं आ रहा है, सबसे पका हुआं कौन सा है? वैसे, चू कर देखो. यह बाला जादा मुलायम है. यह जरूर पक गया होगा. चाहो तो इसे खा सकते हो. चक्रिया, यह शर्ष में बहुत रादिष्ट है. वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है. मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं. खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है. हरजीत जब भी भयांकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती. मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है. मेरी भी, हमें साउधान रहना होगा. अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा. फिक्र मत करो, रक्षा. बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके हैं. बाला, लाली, कुछ का हो, साम्में आओ. यहाँ. क्या? देखो. अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए है. मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्भू की वज़े से है. हरजीत? तुम मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है. हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब हैं. मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है. चुप रहो, वरना तुम हमें पकड़वा दोगी. मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता. मुझे जर लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो. तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो. कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान. आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है. मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ. एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा, और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे. मैं… मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो. देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है, मुझ पर. मुझसे दूर हो, मरियल सियार कहीं के? ओ अच्छा? बस करो टबाकी, मेरे पीछे आओ. हरजी, लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गये, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो. यह केला तो पुरी तरह सड़ गया है. इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है. यह बद्बू हरजी चे नहीं आ रही है. उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है. ओके, अलग-अलग हो जाते हैं. बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा. बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है. और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं. और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता. चील, डार्जी! इस तरफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है. ओ, ठीक है. यह कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही. टबाके, यह बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया, मालिक. सच में. वह भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें ढूंडना शुरू करो, नालायक. मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस. आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा. एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट. आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके हैं. पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है, तो… इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार. तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मेलेगा. उपर चड़ जाईए. हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं. बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओ कहां है. तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो, ना? तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए. वो छपे हुए हैं, पर मैं उन्हें ढूंड लूँगा. यही बहतर होगा. वहां ज़रने के पास कुछ है. वहां नीचे है. किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे. मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ. इस तरफ बकीरा? हम यहां से चौत ही बार गुजर रहे हैं. वह बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगर टिक कर नहीं बैठ सकते. बच्चे? वो रहे वहां. ठीक सामने. जाओ. पीछा करो. नाई तरफ. सीधे. दाई तरफ. सीधे जाए. बाई तरफ. अहां नीचे. आगे. अरे नहीं दाई तरफ. नीचे. उपर. दूसरी तरफ से. पीच में से. अहां. नहीं. नीचे. पीच में से. तुम अपनी बखवाल चल्दी बंद करो टुईटी. हां. नहीं. जब तुम रुकोगी, मैं रुकूंगी. संभल कर डागी. क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं? मैं काप तेवे स्यार और एक बडबोले पंची के साथ पस गया हूं. मेरे पीचे आओ. जल्दी. शेर खान आसपास ही हो सकता है. बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा. देखो. वो एक पे की ताने से उग रहा है. यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा. चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि यह अपनी बद्बू कहीं और फैलाए. मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है. यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है. यह अपने घर से दूर आ गया. खिलने के तीन दिन बाद तक यह बद्बू मारता है. पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है. बातनी लेसन का वक्त नहीं है. क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो. हम बज गये. क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया. मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं. मैं भी. कितना अच्छा लग रहा है. इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी. शेर खान की भी. अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है. एतनी जल्दी क्या है? बेवगूफ बदबुदार जान वरो. मुझे तुमसे डर नहीं लगता. और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान. तो तुम यहां हो. मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकार यार. और वो पड़बोला पंची कहां है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए. वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए. उस पर मैं नजर रखूंगी. आ, मेरे प्यारे फूल! मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ. कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे, करीब से. वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा. इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी. तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं, बलू? वो कववा जंगल में आप पहुंचा है, और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है. मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा. इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है, और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है. क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो, मोगली? अपनी आखें बंद करो. बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला? अब तुम्हारी बारी. पीला वाला, लाल वाला. हाँ, हाँ, ठीक है, कोई बात नहीं. माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं, पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं. मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को… चल्दी, बार रहा है! ये शदान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नेन से जगा दिया है. हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बदबु पहलाने का शौक है. क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बदबु अभी भी हवा में तैर रही है. वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता. नहीं! ये वो नहीं हो सकता! किसी भी जानवर से इतनी बुरी बदबु नहीं आती! चलो! रुको! उस तरफ नहीं जाना है! हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे! मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई! मौगली, मेरी मदद करो! समझ नहीं आरा, सबसे पका हूँ आंग कौन सा है? वैसे, चूँ कर देखो! ये वाला जादा मुलायम है! ये जरूर पक गया होगा! चाहो तो इसे खा सकते हो! चक्रिया, ये शाष में बहुत रादिष्ट है! वो चारो तरफ बद्बू पहला रहा है! मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं! खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है! हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती! मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है! मेरी भी! हमें साउधान रहना होगा! अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊंगा! फिक्र मत करो रक्षा! बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके हैं! बाला! लाली! कुछ कहो! साम्याओ! यहां! क्या? देखो! अच्छा शॉटकत था! अब हम खो गए हैं! मुझे दोश मत दो! यह हरजीत की बद्भू की वज़े से है! हरजीत? तुम मजाग कर रहे हो! वो मीलो दूर है! हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब हैं! मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है! चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी! मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता! मुझे जल लग रहा है! मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो! तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो! कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान! आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है! मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ! एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे! मैं? मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो! देखा तुमने? शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है! मुझ पर! मुझ से दू रहो! मरियल सियार कहीं के! ओ अच्छा! बास करो टबाकी! मेरे पीछे आओ! हरजी! लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो! यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है! इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है! यह बद्बू हरजी से नहीं आ रही है! उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है! ओके! अलग-अलग हो जाते हैं! बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा! बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है! और पंची! पंची! वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं! और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता! चील! डार्जी! इस करफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है! ओ, ठीक है! यह कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही! टबाके! यह बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया मालिक! सच में! वह भेडियों के बच्चे कहा है? उन्हें धूड़ना शुरू करो, नालायक! मेरा ओफर अभी भी खुला है, बस! आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा! एक भेडिय के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्त! आप दू बार उनके करीब पहच्चकर्वियों ने खोच चुके हैं! अगर आपको भूक नहीं लगी है तो… इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार! तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा! उपर चड़ जाईए! हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं! बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओबू कहां है! तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए! वो चिपे हुए हैं, पर मैं उन्हें ढूंड लूँगा! यही बहतर होगा! वहाँ जरने के पास कुछ है! वहाँ नीचे है! किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो… शुक्रिया चील! यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे! मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ! इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं! वो बदमाज भेड़िये के बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते! बच्चे? वो रहे वहाँ! ठीक सामने! जाओ! पीछा करो! नाई तरफ! सीधे! दाई तरफ! सीधे जाईए! बाई तरफ! अहां नीचे! आगे! अरे नहीं! दाई तरफ! नीचे! उपर! दूसरी तरफ से! पीच में से! अहां! नहीं! नीचे! पीच में से! तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी! हां! नहीं! जब तुम लोगोगी मैं रुकूंगी! संभल कर डागी! क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं कापतेवे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ! मेरे पीचे आओ! जल्दी! शेर खान आसपास ही हो सकता है! बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा! देखो! वो एक पे की ताने से उग रहा है! यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा! चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए! मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है! यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है! यह अपने घर से दूर आ गया! खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बू मारता है! पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है! बातनी लेसन का वक्त नहीं है! क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो! हम बज गये! क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया! मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूँ! मैं भी! कितना अच्छा लग रहा है! इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी! शेर खान की भी! अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाए तो क्या होगा? मैरे पास एक आइडिया है! एक तनी जल्दी क्या है? बेवर गुफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता! और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान! तो तुम यहा हो! मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाका! यार! और वो पड़बोला पंची कहा है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए! वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सबको उस पर नजर रखनी चाहिए! उस पर मैं नजर रखूंगी! मेरे प्यारे फूल! मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ! कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे! करीब से! वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा! इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी! तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू! वो कववा जंगल में आप पहुंचा है! और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है! मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा! इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है! और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है! क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आँखे बंद करो! बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को चल्ली, वार रहा है ये शातान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया हाँ, वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो, रुको, उस तरफ नहीं जाना है कुछ नहीं, इसमें से भी बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मोगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आरा सबसे पका हुआ हम कौन सा है वैसे छू कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये शाष में बहुत रादिष्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मोगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके हैं बाला लाली कुछ कहो सामे आओ यहाँ क्या देखो अच्छा शोट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत? तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जर लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो मेरे हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौदा करने आया हूँ मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझसे दू रहो मरियल सियार कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हरजी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस करफ डार्जी यह कैसी बद्बू है, मुझो इन बेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो बेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें धूनना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बुरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच करभियों ने खोच चुके है पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो? हाँ, बताओ पू कहां है, तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए हैं, पर मैं उने ढूण लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है, किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे? वो रहे वहां, ठीक साम दे जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे, नाई तरफ सीधा जाईए बाई तरफ, वहां नीचे, आगे अरे नहीं, डाई तरफ नीचे, उपर, दूसरी तरफ से, पीच में से अहां, नहीं, नीचे पीच में से तुम अपनी बक्वाल जल्दी बद करो टूइटी हां, नहीं, जब तुम लोगों की मैं रुकूंगी संभर कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ, मैं कापते विस्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी, शेर खान आजपास ही हो सकता है, बाहर कहां से जाएंगे वो रहा, देखो, वो एक पे की ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं, ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है, ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया, खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है, क्या तुमने कहा तीन दिन, जल्दी धुक्का दो हम बच गये, क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया, मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूँ मैं भी, कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर कुफ बनपुदार जान वरो, मुझे तुम से डर नहीं लगता और हमें तुम से डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाका यार, और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी वो कववा जंगल में आप पहुचा है और चारों तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाक तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को चल्दी वो आ रहा है ये शादान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नेन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो समझ नहीं आरा, सबसे पका हुआ आम कौन सा है वैसे छू कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये शाच में बहुत साधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बत्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बूने ही पहचान पाऊंगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साथ में आओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्भू की वज़े से है हरजीत, तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं उसे दू रहो, मरियल सियार कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गये पर जरा उने मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस करफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है यह कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वह भेडियों के बच्चे कहां है उन्हें धूंडना शुरू करो, नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडिय के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहच्चकर्वियों ने खोच चुके है अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा ऊपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो? हाँ, बताओ पू कहां है तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए है, पर मैं उन्हें ढूण लूँगा यही बहतर होगा वहाँ जरने के पास कुछ है वहाँ नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ बच्चे वो रहे वहाँ ठीक सामने जाओ बीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाईए वहाँ नीचे आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से पीच में से अहाँ नहीं नीचे पीच में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो टूइटी नहीं जब तुम लोगों की मैं रुकूंगी संभाल कर डाजी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे किताने से उग रहा है यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक यह बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहो तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो यह तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर प्लद और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नज़र रखनी चाहिए उस पर मैं नज़र रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूं कल हम उस बद्बुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बद्बू नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को चल्दी वार रहा है ये शादान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमेंसे भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा सबसे पका हुआ आंग कौन सा है वैसे छू कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया ये साच में बहुत स्वाधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भयांकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बत्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बूने ही पैचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्याओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉटकत था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हर जी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई पत्वू नहीं आ रही है यह बद्वू हर जी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्वू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्वू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस कर अफडार्जी वहां से बद्वू आ रही है ओ ठीक है यह कैसी बद्वू है मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही तबाकी यह बद्वू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूंडना श जला गया तो बहुत बुरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोड़ चुके है अगर आको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने क या सिफ एक ही मौका मिलेगा ओपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए है पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंदती हूँ इस तरफ पकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वह बदमाज फेड़िये के बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वह रहे वहां ठीक सामने जाओ वीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाए बाई तरफ वहां नीचे आगे अधे नहीं नाई तरफ नीचे जा ओपर दूसरी तरफ से पीच मेंसे अहां नहीं नीचे पीच मेंसे तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो टूइटी हां नहीं जब तुम रुकोंगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे सियार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बदबू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बदबू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बदबुदार जानवरों मुझे तुम से डर नहीं लगता हो गया और हमें तुम से डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी वह आ रहा है यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुड़ा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं यह वो नहीं हो सकता किसे भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसकी जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा है सबसे पका हूँ आम कौन सा है वैसे चूँ कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया ये शाष में बहुत रादिष्ट है वो चारो तरफ बदबू पहला रहा है मौगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्ने आओ यहां, क्या, देखो अच्छा शौट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मुझसे दू रहो, मरी अलसी आर कहींके ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हर जी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गये, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हर जीत से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस कर अफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है यह कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वह भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें ढूंडना शुरू करो, नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोच चुके है अगर आको भूख नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो? हाँ, बताओबू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए है, पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहाँ जरने के पास कुछ है वहाँ नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रियाचील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंदती हूँ बच्चे वो रहे वहाँ ठीक सामने जाओ बीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाईए वहाँ नीचे आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे उपर दूसरी तरफ से पीच में से अहाँ नहीं नीचे पीच में से तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी हाँ नहीं जब तुम लोगों की मैं रुकूंगी संभल कर डाजी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है यह जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँज गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक यह बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहो तीन दिन जल्दी धका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो यह तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नज़रों से दूर हुझाओ नाला- एक-ना-क-न, यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दौ बार अपने एलाके मेन नहीं दिखना चाहीए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नज़र रखनी चाहिए उस पर मैं नज़र रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आ पहुँचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचाने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जर्दी, वो आ रहा है ये शदान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआ, कौन सा है वैसे छू कर देखो, ये बाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, ये सच में बहुत स्वाधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बत्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पैचान पाऊंगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, सामने आओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे टर लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजिर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मुझसे दू रहो, मरियल सियार कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हर जी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गये, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हर जीत से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर-दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी आहो, वहां से बदबू आ रही है. ओ, ठीक है. ये कैसी बदबू है? मुझो उन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही. तबाके, ये बदबू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया, मालिक. सच में. वो भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें धूड़ना शुरू करो नालायक मेरा अभी भी खुला है बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बुरा होगा एक भीड़ी की बच्चे के साथ दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहच कर भी उन्हें खोच चुके हैं अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ पू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए हैं पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां जरने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रियाचील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ पकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगड़ टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो दाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधा जाईए बाई तरफ अहां नीचे आगे अरे नहीं दाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से पीछ मेंसे अहां नहीं नीचे पीछ मेंसे तुम अपनी बखवास जल्दी बद करो टूइटी हां नहीं जब तुम लोगोगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँज गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा असा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है इतनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बन्पुदार जान वरो मुझे तुम से डर नहीं लगता और हमें तुम से डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए ती नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी आरे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बद्बुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बद्बु नहीं आएगी तुभी यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कवा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बु थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बु थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आँखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी बार रहा है ये शदान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों नहीं हो सकता नहीं ये वो नहीं हो सकता किसे भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमेंसे भी बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा है सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे छू कर देखो ये बाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया ये शाष में बहुत शादिश्ट है वो चारो तरफ बद्बू पहला रहा है मोगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती है मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊंगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्के आओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत? तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जर लग रहा है, मुझे जल्दी यहाँ से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझ से दू रहो, मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस तरफ डार्जी? ओहू, वहांसे बद्बू आ रही है ओहू, ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन बेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो बेडियों के बच्चे कहां है, उन्हें धूनना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बुरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोच चुके है पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो हां, बताओबू कहां है तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए मुच्छ पे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे? वो रहे वहां, ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे, दाई तरफ सीधा जाईए, बाई तरफ वहाँ नीचे, आगे अरे नहीं, दाई तरफ नीचे, उपर, दूसरी तरफ से, पीच में से अहां, नहीं, नीचे पीच में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो टूइटी हां, नहीं, जब तुम रुखोगी, मैं रुखूँगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीचे आओ जल्दी, शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा, देखो, वो एक पे की ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि ये अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोच था कि ये एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गए क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूँ मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाए तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है पेवर कुफ बगभदा जानवरों मुझे तुम से ड़न नहीं रहा अब देल का शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुभे यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी निम्बू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी वा रहा है यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा छुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं यह वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसकी जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा है सबसे पका हूँ आम कौन सा है वैसे चू कर देखो ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया ये शर्ष में बहुत रादिष्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला लाली कुछ का हो सांगे आओ यहां क्या देखो अच्छा शॉटकर था अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आरी है चुप रहो वर्णना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूं इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूं एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूं कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझसे दूर हो मरियल सियार कहिंके ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हरजी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें धूंडना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडिये के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर्वियों ने खोच चुके है पर हेई अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए हैं पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रियाचील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंदती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो दाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधा जाएए बाई तरफ वहां नीचे आगे अरे महीं दाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से पीच मेंसे अहां नहीं नीचे पीच मेंसे तुम अपनी बखवाल जल्दी बद करो टूइटी हां नहीं जब तुम दो कोगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते विस्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तब पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सब फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैरे पास एक आइडिया है इतनी जल्दी क्या है बेवर कुफ बदपुदार जान वरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहां है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सबको उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बद्बुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बद्बु नहीं आएगी तुभी यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जड़ी बार हाए यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, यह वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बदबू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा, सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे चू कर देखो, यह वाला जादा मुलायम है यह जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया, यह शाष में बहुत राजिष्ट है वो चारों तरफ बदबू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्याओ यहां, क्या, देखो अच्छा शौट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो हो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ा उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझे पर मुझसे दूर हो, मरियल सी आर कहीं के ओ अच्छा? बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहा है? वो बचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी चे नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूड़ेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस करफ डार्जी? ओहू, वहांसे बद्बू आ रही है ओहू, ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन बेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो बेडियों के बच्चे कहां है, उन्हें धूर्णना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके है पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिर्फ एक ही मौका मिलेगा ऊपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो हां, बताओबू कहां है तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए मोच चिपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे? वो रहे वहां, ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे, दाई तरफ सीधा जाएए भाई तरफ वहां नीचे, आगे अरे नहीं, दाई तरफ नीचे, उपर दूसरी तरफ से, पीछ में से अहां, नहीं, नीचे पीछ में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो, ट्वीटी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते विस्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पेल की ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बु कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरुम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बु मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है ये तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो हम बच गये ये तुम कुछ सुम पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सुम पा रहा हूँ मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सुमने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एतनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बनपुदार जान वरो मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जर्णी, वह आ रहा है! यह शादान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है! हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है! क्या हमने उसे पीछा छुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है! वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता! नहीं! यह वो नहीं हो सकता! किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती! चलो! रुको! उस तरफ नहीं जाना है! हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे! जो वहां आ रही थी! मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई! मौगली, मेरी मदद करो! समझ नहीं आरा है सबसे पका हुआंग कौन सा है? वैसे… चू कर देखो! यह वाला जादा मुलायम है! यह जरूर पक गया होगा! चाहो तो इसे खा सकते हो! चक्रिया, यह शर्ष में बहुत शादिष्ट है! वह चारों तरफ बद्बू पहला रहा है! मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वह हर्जीत के साथ खेल रहे हैं! खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हर्जीत गुस्से में है! हर्जीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वह इतनी बद्बूदार नहीं होती! मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है! मेरी भी, हमें साउधान रहना होगा! अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊंगा! फिक्र मत करो, रक्षा! बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके हैं! बाला! लाली! कुछ का हो! साम्ने आओ! यहां! क्या? देखो! अच्छा शॉटकत था, अब हम खो गए है! मुझे दोश मत दो, यह हर्जीत की बद्भू की वज़े से है! हर्जीत? तुम मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है! हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है! मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है! चुप रहो, वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी! मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता! मुझे जर लग रहा है! मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो! तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो! कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान! आपका नाम जंगल के बहार भी फ्याल गया है! मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ! एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे! मैं… मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो! देखा तुमने? शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है! मुझ पर! मुझसे दूर हो! मरियल सियार कहीं के! ओ अच्छा! बास करो टबाकी! मेरे पीछे आओ! हरजी! लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो! ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है! इसमें तो कोई पत्बू नहीं आ रही है! ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है! उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है! ओके! अलग-अलग हो जाते हैं! बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा! बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है! और पंची! पंची! वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं! और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता! चील! डार्जी! इस तरफ डार्जी? वहांसे बद्बू आ रही है! ओहु ठीक है! ये कैसी बद्बू है! मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही! टबाके! ये बद्बू कैसी है! मैंने कुछ नहीं किया मालिक! सच में! वो भेडियों के बच्चे कहां है? उन्हें ढूंडना शुरू करो नालायक! मेरा ओफर अभी भी खुला है बॉस! आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा! एक भेडिय की बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहच्चकर्वियों ने खोड़ चुके है! पर हे! अगर आपको भूक नहीं लगी है तो… इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार! तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका में लेगा! उपर चड़ जाईए! हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं! बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओ कहां है! तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए! वो छपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा! यही बहतर होगा! वहां जरने के पास कुछ है! वहां नीचे है! किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील! यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे! मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ! इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं! वह बदमाज फेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते! बच्चे? वो रहे वहां! ठीक सामने! जाओ! पीछा करो! नाई तरफ! सीधे! दाई तरफ! सीधा जाएए! बाई तरफ! अहां नीचे! आगे! अरे नहीं दाई तरफ! नीचे! उपर! दूसरी तरफ से! नीच में से! अहां! नहीं! नीचे! नीच में से! तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी! हां! नहीं! जब तुम दो कोगी मैं रुकूंगी! संभल कर डागी! क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं? मैं काप तेवे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूं! मेरे पीछे आओ! जल्दी! शेर खान आसपास ही हो सकता है! बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा! देखो! वो एक पे की ताने से उग रहा है! यह जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा! चलो इसे पानी में डाल देते हैं! ताकि यह अपनी बद्बू कहीं और फैलाए! मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है! यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है! यह अपने घर से दूर आ गया! खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बू मारता है! पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है! बाटनी लेसन का वक्त नहीं है! क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो! हम बज गये! क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया! मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं! मैं भी! कितना अच्छा लग रहा है! इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी! शेर खान की भी! अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है! एतनी जल्दी क्या है? बेवकूफ बदबुदार जान वरो! मुझे तुमसे डर नहीं लगता! और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान! तो तुम यहा हो! मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकार! यार! और वो पड़बोला पंची कहा है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए! वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए! उस पर मैं नजर रखूंगी! आ, मेरे प्यारे फूल! मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ! कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे! करीब से! वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा! इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी! तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू! वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है! मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा! इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है! और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है! क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो! बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला? अब तुम्हारी बारी! पीला वाला? लाल वाला? हाँ हाँ ठीक है, कोई बात नहीं! माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं! मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को… जड़ी! वा रहा है! ये शदान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नेन से जगा दिया है! हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है! क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है! वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता! नहीं! ये वो नहीं हो सकता! किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती! चलो! रुको! उस तरफ नहीं जाना है! हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे! चिंता मत करो! मुझे उसके इलागे के पास से एक शौट कट मालूम है! ये रहा मेरा फेवरेट! हम! खुबसूरत है! इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो! इसके जैसा कुछ नहीं! इसमें से भी वही बदबू आ रही है, जो वहां आ रही थी! मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई! मौगली, मेरी मदद करो! समझ नहीं आ रहा सबसे पका हुआ हम कौन सा है? वैसे, चू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो! शक्रिया, ये शाष में बहुत रादिश्ट है! वो चारों तरफ बदबू पहला रहा है! मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं! खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है! हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती! मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है! मेरी भी! हमें सावधान रहना होगा! अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊंगा! फिक्र मत करो रक्षा! बाला और लाली को धुड़ने के और भी तरीके हैं! बाला! लाली! कुछ कहो! सामने आओ! यहाँ! क्या? देखो! अच्छा शॉट कर था! अब हम खो गए है! मुझे दोश मत दो! यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है! हरजीत? तो मजाग कर रहे हो! वो मीलो दूर है! हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है! मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है! चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी! मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता! मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो! तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो! कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान! आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है! मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ! एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे! मैं? मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो! देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है! मुझ पर! मुझ से दू रहो! मरियल सियार कहिंके! ओ अच्छा! बास करो टबाकी! मेरे पीछे आओ! हरजी! लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गए पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो! यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है! इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है! यह बद्बू हरजी से नहीं आ रही है! उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है! ओके! अलग-अलग हो जाते हैं! बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा! बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है! और पंची! पंची! वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं! और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता! चील! डार्जी! इस करफ डार्जी! वहां से बद्बू आ रही है! ओ, ठीक है! यह कैसी बद्बू है! मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही! टबाकी! यह बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया मालिक! सच में! वह भेडियों के बच्चे कहा है? उन्हें धूड़ना शुरू करो, नालायक! मेरा ओफर अभी भी खुला है, बस! आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा! एक भेडिय के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्त! आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके हैं! अगर आपको भूक नहीं लगी है तो… इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार! तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा! उपर चड़ जाईए! हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं! बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओबू कहां है! तुम खुद को कल्लू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कल्लू निखट्टू होना चाहिए! मोच छिपे हुए हैं, पर मैं उन्हें ढूंड लूँगा! यही बहतर होगा! वहाँ जरने के पास कुछ है! वहाँ नीचे है! किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे! मैं जाका डार्जी को ढूनती हूँ! इस तरफ बकीरा? हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं! वह बदमाज भेड़िये के बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते! बच्चे? वह रहे वहाँ! ठीक सामने! जाओ! पीछा करो! नाई तरफ! सीधे! दाई तरफ! सीधे जाईए! बाई तरफ! वहाँ नीचे! आगे! अरे नहीं! दाई तरफ! नीचे! उपर! दूसरी तरफ से! पीच में से! अहां! नहीं! नीचे! पीच में से! तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी! हां! नहीं! जब तुम लोगोगी मैं रुकूंगी! संभल कर डागी! क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं? मैं कापतेवे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूं! मेरे पीचे आओ! जल्दी! शेर खान आसपास ही हो सकता है! बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा! देखो! वो एक पे के ताने से उग रहा है! यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा! चलो इसे पानी में डाल देते हैं! ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए! मैं सोच रहा हूं कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है! यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है! यह अपने घर से दूर आ गया! खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बू मारता है! पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है! बातनी लेसन का वक्त नहीं है! क्या तुमने कहो तीन दिन जल्दी धुका दो! हम बज गये! क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया! मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं! मैं भी! कितना अच्छा लग रहा है! इसका मतलब बाकी सब के सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी! शेर खान की भी! अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है! एतनी जल्दी क्या है? बेवरकूफ बदबुदार जानवरों, मुझे तुमसे डर नहीं लगता! और हमें तुमसे डर नहीं लगता, शेर खान! तो तुम यहा हो! मेरी नजरों से दूर हो जाओ, नाला एक नाकार! यार! और वो पड़बोला पंची कहा है? वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए! वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सबको उस पर नजर रखनी चाहिए! उस पर मैं नजर रखूंगी! आह! मेरे प्यारे फूल! मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ! कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे! करीब से! वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा! इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी! तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू? वो कववा जंगल में आप पहुंचा है! और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है! मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा! इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है! और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है! क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखे बंद करो! बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला? अब तुम्हारी बारी! पीला वाला? लाल वाला? हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं! माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं! मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को… चल्दी! वार रहा है! ये शातान कहा चले गए? उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है! हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है! क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है! वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता! नहीं! ये वो नहीं हो सकता! किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती! चलो! रुको! उस तरफ नहीं जाना है! हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे! चिंता मत करो! मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है! ये रहा मेरा फेवरेट! हुम! खुबसूरत है! इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो! इसके जैसा कुछ नहीं! इसमें से भी वही बदबू आ रही है जो वहां आ रही थी! मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई! मौगली, मेरी मदद करो! समझ नहीं आ रहा सबसे पका हुआ हम कौन सा है? वैसे, चू कर देखो! ये बाला जादा मुलायम है! ये जरूर पक गया होगा! चाहो तो इसे खा सकते हो! शक्रिया, ये शाष में बहुत स्वाधिस्ट है! वो चारों तरफ बदबू पहला रहा है! मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है? नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं! खेल रहे हैं या उसे परिशान कर रहे हैं? मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है! हरजीत जब भी भयांकर बदबू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती! मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी? इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है! मेरी भी! हमें सावधान रहना होगा! अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पैचान पाऊंगा! फिक्र मत करो रक्षा! बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके हैं! बाला! लाली! कुछ कहो! सामने आओ! यहाँ! क्या? देखो! अच्छा शॉटकर था, अब हम खो गए हैं! मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्भू की वज़े से है! हरजीत? तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है! हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब हैं! मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आ रही है! चुप रहो वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी! मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता! मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो! तुम में बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो! कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान! आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है! मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ! एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे! मैं… मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो! देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है! मुझ पर! मुझ से दूर रहो! मरियल सियार कहीं के! ओ अच्छा! बास करो टबाकी! मेरे पीछे आओ! हरजी, लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गये, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो! ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है! इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है! ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है! उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है! ओके, अलग-अलग हो जाते हैं! बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा! बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है! और पंची! पंची! वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं! और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता! चील! डार्जी! इस करफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है! ओ, ठीक है! ये कैसी बद्बू है? मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही! टबाके ये बद्बू कैसी है? मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में! वह भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें ढूंडना शुरू करो, नालायक! मेरा ओफर अभी भी खुला है, बास! आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा! एक भेडिय के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्त! आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके हैं! अगर आपको भूक नहीं लगी है तो… इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार! तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका में लेगा! उपर चड़ जाईए! हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं! बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा? वेल, कहां है वो? हाँ, बताओबु कहां है! तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना? तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए! वो छपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा! यही बहतर होगा! वहाँ ज़रने के पास कुछ है! वहाँ नीचे है! किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो… शुक्रिया चील! यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे! मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ! इस तरफ पकीरा! हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं! वह बदमाज फेड़िये के बच्चे एक जगर टिक कर नहीं बैठ सकते! बच्चे! वो रहे वहाँ! ठीक सामने! जाओ! पीछा करो! नाई तरफ! सीधे! दाई तरफ! सीधे जाए! बाई तरफ! अहां नीचे! आगे! अरे नहीं दाई तरफ! नीचे! उपर! दूसरी तरफ से! पीच में से! अहां! नहीं! नीचे! पीच में से! तुम अपनी बखवास जल्दी बंद करो टूइटी! हां! नहीं! जब तुम रुकोगी मैं रुकूँगी! संभल कर डागी! क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं कापतेवे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ! मेरे पीचे आओ! जल्दी! शेर खान आसपास ही हो सकता है! बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा! देखो! वो एक पेर की ताने से उग रहा है! यह जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा! चलो इसे पानी में डाल देते हैं तक यह अपनी बद्बू कहीं और फैलाए! मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरूम टाइटन तो नहीं है! यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है! यह अपने घर से दूर आ गया! खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बू मारता है! पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है! बातनी लेसन का वक्त नहीं है! क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो! हम बच गये! क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? यह तो कमाल हो गया! मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं! मैं भी! कितना अच्छा लग रहा है! इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी! शेर खान की भी! अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है! एतनी जल्दी क्या है? बेवर गूफ बदबुदार जानवरों, मुझे तुमसे डर नहीं लगता! और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान! तो तुम यहां हो! मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकार यार! और वो पड़बोला पंची कहा है? वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए! वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा? हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए! उस पर मैं नजर रखूंगी! आह! मेरे प्यारे फूल! मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ! कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे! करीब से! वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा! इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी! तुभी यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं, बलू! वो कववा जंगल में आप पहुंचा है! और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है! मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा! इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है! और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है! क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो, मोगली? अपनी आखे बंद करो! बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला? अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ, उनके रंग को जड़ी, वह आ रहा है यह शतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बदबू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया? वो खतरनाक बदबू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, यह वो नहीं हो सकता किसे भी जानवर से इतनी बुरी बदबू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शॉर्ट कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है, इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं, इसमें से भी वही बदबू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है, मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा है, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है वैसे, चू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया, ये शर्ष में बहुत रादिष्ट है वो चारो तरफ बदबू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बदबू छोड़ता है तो भी वो इतनी बदबूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बदबू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें साउधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्ने आओ यहां, क्या, देखो अच्छा शौट कर था, अब हम खो गए है मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत? तो मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो, वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल्द लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बदले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं इसे दू रहो, मरियल सियार कहिंके ओ अच्छा बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हर जी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो यह केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है यह बद्बू हर जीत से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि यह गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फरक नहीं पड़ता चील, डार्जी इस तरफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है यह कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, यह बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वह भेडियों के बच्चे कहा है उन्हें ढूंडना शुरू करो, नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बॉस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्त आप दू बार उनके करीब पहुचकर भी उन्हें खोच चुके है अगर आको भूख नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ पू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए है पर मैं उन्हें ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंडती हूँ बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ बीछा करो दाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधा जाईए वहां नीचे आगे अरे नहीं दाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से पीच में से अहां नहीं, नीचे पीच में से तुम अपनी बखवाज जल्दी बंद करो टूइटी हां नहीं जब तुम दोगों की मैं रुकूंगी संभल कर डाजी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ फस गयाओ मेरे पीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे किताने से उग रहा है यह सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं यह औरुम टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक यह बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोच था कि यह एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहो तीन दिन जल्दी धुका दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो यह तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाका लग यार और वो पड़ बोला पंची कहा है वो मुझे दोबर अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नज़र रखनी चाहिए उस पर मैं नज़र रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूं कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कवा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आँखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को चल्दी बार रहा है ये शादान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आस पास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसकी जैसा कुछ नहीं इसमेंसे भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आरा सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे चू कर देखो ये बाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया ये साच में बहुत रादिष्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके हैं बाला लाली कुछ कहो साम्या आओ यहां क्या देखो अच्छा शॉटकत था अब हम खो गए हैं मुझे दोश मत दो यहर्जीत की बद्भू की वज़े से है हर्जीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब हैं मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्भू मरे हुए जानवरों से आरी है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जल लग रहा है मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम मैं बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा है कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौदा करने आया हूँ एक सौदा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझ से दूर हो मरियल सियार कहीं के ओ अच्छा? बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहां है? वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी से नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस करफ डार्जी वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो भेडियों के बच्चे कहां है उन्हें ढूंडना शुरू करो नालायक मेरा अफर अभी भी खुला है बॉस आज का खास अफर हाथ से चला गया तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुचकर भी उने खोट चुके है अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सब्से होशार तुम्हें अपनी कीमत सावित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा उपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ पू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो छपे हुए है पर मैं उने ढून लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रियाचील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चौत ही बार गुजर रहे हैं वो बदमाज फेड़िये के बच्चे एक जगर टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधे नाई तरफ अहां नीचे आगे अरे नहीं डाई तरफ नीचे उपर दूसरी तरफ से पीच में से अहां नहीं नीचे पीच में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो टुईटी नहीं जब तुम रोगोंगी मैं रुकूंगी संभ़कर डागी पीज़ क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं मैं कापतेवे स्यार और एक बड़बोले पंची के साथ पस गया हूं मेरे पीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूं कहीं ये औरुम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोच था कि ये एक जानवर की सूंगने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन? जल्दी धुक्का दो हम बज गये क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो? ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूँ मैं भी, कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाए तो क्या होगा? मेरे पास एक आइडिया है एकतनी जल्दी क्या है बेवर गुफ बदबदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहां हो मेरी नज़रों से दूर हो जाओ नाला एक नाका यार यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने इलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नज़र रखनी चाहिए उस पर मैं नज़र रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूं कल हम उस बद्वुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बद्वू नहीं आएगी तुम्हें यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आप पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में फर्क बता सकते हो मोगली? अपनी आखें बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है? लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाग तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचाने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को चल्दी, वह आ रहा है ये शदान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तैर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं, ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको, उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो, मुझे उसके इलागे के पास से एक शौकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है, इसके जैसा कुछ भी नहीं, सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं, इसमेंसे भी वही बद्बू आ रही है, जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आरा, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है वैसे, चू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो चक्रिया, ये शाच में बहुत रादिश्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली, बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं, वो हरजीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है मेरी नाग बता रही है कि हरजीत गुस्से में है हरजीत जब भी भैंकर बद्बू छोड़ता है, तो भी वो इतनी बद्बूदार नहीं होती मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी, इस बत्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा, अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा, बाला और लाली को ढूंडने के और भी तरीके है बाला, लाली, कुछ कहो, साम्ने आओ यहाँ, क्या, देखो अच्छा शॉट कर था, अब हम खो गए है, मुझे दोश मत दो, यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत, तुम मजाग कर रहे हो, वो मीलो दूर है, हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है, यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना, तुम हमें पकड़वा दोगी, मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जड़ लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम में बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो कल्लू काववा आपकी सेवा में हाजर है शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फैल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है, मुझे पर मुझे से दूर हो, मरियल सियार कहीं के ओ अच्छा? बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ हरजी, लाली और बाला कहा है? वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हरजी चे नहीं आ रही है उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है ओके, अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची, पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील, डार्जी इस करफ डार्जी? वहां से बद्बू आ रही है ओ, ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन भेडियों के बच्चों के खुश्बू नहीं मिल रही टबाके, ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक, सच में वो भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें ढूणना शुरू करो नालायक मेरा ओफर अभी भी खुला है, बास आज का खास ओफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा एक भेडियों के बच्चे के साथ, दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहच्च कर्वियों ने खोच चुके है पर हे, अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं, मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साबित करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा ऊपर चड़ जाईए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओगे हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल, कहां है वो हाँ, बताओबू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए हैं, पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहाँ ज़रने के पास कुछ है वहाँ नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूनती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो बदमाज भेड़िये कि बच्चे एक जगण टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे? वो रहे वहाँ ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे दाई तरफ सीधे जाएए बाई तरफ अहां नीचे आगे अरे नहीं दाई तरफ नीचे, ऊपर दूसरी तरफ से पीछ में से अहां, नहीं, नीचे पीछ में से तुम अपनी बखवाल जल्दी बंद करो टुवीटी हां, नहीं, जब तुम लोगोगी मैं रुकूंगी संभल कर डाउगी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूँ? मैं कापते वे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे पीछे आओ जल्दी, शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे? वो रहा, देखो, वो एक पेल के ताने से उग रहा है ये सरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दिन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिलकुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धका दो हम बच गये क्या तुम कुछ सुम पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सुम पा रहा हूँ मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सुमने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बदबुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता होगा और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकार यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुंच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबू नहीं आएगी मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है और इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इनमें फर्क बता सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को जारी बार रहा है यह शयतान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है बद्बू अभी वो हम यह वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी मुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौक कट मालूम है यह रहा मेरा फेवरेट खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसके जैसा कुछ नहीं इसमेंसे भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मौगली मेरी मदद करो समझ नहीं आरा सबसे पका हुआं कौन सा है वैसे छू कर देखो ये बाला जादा मुलायम है ये जरूर पक गया होगा चाहो तो इसे खा सकते हो शक्रिया ये साच में बहुत शादिष्ट है वो चारों तरफ बद्बू पहला रहा है मौगली बाला और लाली तुम्हारे साथ नहीं है नहीं वो हरजीत के साथ खेल रहे हैं अगर मैं खुद से ही टक्रा गया फिर भी अपनी खुश्बून नहीं पहचान पाऊँगा फिक्र मत करो रक्षा बाला और लाली को ढुड़ने के और भी तरीके हैं बाला लाली कुछ कहो जाने आओ यहां क्या देखो अच्छा शौटकत था अब हम खो गए हैं मुझे दोश मत दो यह हरजीत की बद्बू की वज़े से है हरजीत तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है यह खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आ रही है चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता मुझे जर लग रहा है मुझे जल्दी यहां से बाहर निकालो तुम में बड़ी हिम्मत है जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मज़ाग उड़ा रहे हो कल्लू का हुआ आपकी सेवा में हाजर है शेर खान आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है मैं से लाके में रहना चाहता हूँ इसलिए आपके साथ सौधा करने आया हूँ एक सौधा? मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो देखा तुमने शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है मुझ पर मुझसे दू रहो मरियल सियार कहीं के ओ अच्छा बास करो टबाकी मेरे पीछे आओ हर जी लाली और बाला कहां है वो पचकर भाग गये पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो ये केला तो पूरी तरह सड़ गया है इसमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही है ये बद्बू हर जीत से नहीं आ रही है उसकी भी सुंगने की ताकत चली गई है ओके अलग-अलग हो जाते हैं बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है और पंची पंची वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता चील डार्जी इस तरफ डार्जी वहांसे बद्बू आ रही है ओ ठीक है ये कैसी बद्बू है मुझो इन बेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही तबाकी ये बद्बू कैसी है मैंने कुछ नहीं किया मालिक सच में वो बेडियों के बच्चे कहां है उन्हें धूड़ना शुरू करो नालायक मेरा अफर अभी भी खुला है बस आज का खास ओफर हाथ से चला गया तो बहुत बुरा होगा एक भीड़ी की बच्चे के साथ दूसरा मुफ्ट आप दू बार उनके करीब पहुच कर भी उन्हें खोड़ चुके है पर हेई अगर आपको भूक नहीं लगी है तो इतनी जल्दी नहीं मिस्टर सबसे होशार तुम्हें अपनी कीमत साविद करने का सिफ एक ही मौका मिलेगा ऊपर चड़ जाएए हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा वेल कहां है वो हां बताओ पू कहां है तुम खुद को कलू दी एक्सपर्ट कहते हो ना तुम्हारा नाम तो कलू निखट्टू होना चाहिए वो चिपे हुए है पर मैं उने ढूंड लूँगा यही बहतर होगा वहां ज़रने के पास कुछ है वहां नीचे है किसी तरह का बड़ा सा फूल है जो शुक्रिया चील यहां से आगे बलू और मैं संभाल लेंगे मैं जाकर डार्जी को ढूंदती हूँ इस तरफ बकीरा हम यहां से चोथी बार गुजर रहे हैं वो पदमाज भेड़िये के बच्चे एक जगट टिक कर नहीं बैठ सकते बच्चे वो रहे वहां ठीक सामने जाओ पीछा करो नाई तरफ सीधे नाई तरफ सीधा जाए बाई तरफ वहां नीचे आगे अरे नहीं नाई तरफ नीचे ऊपर दूसरी तरफ से बीच मेंसे अहां नहीं नीचे पीच मेंसे तुम अपनी बखवास जल्दी बद करो टूइटी हां नहीं जब तुम दो कोगी मैं रुकूंगी संभल कर डागी क्या मैं किसी पर भरोसा कर सकता हूं मैं कापतेवे स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ पस गया हूँ मेरे मीचे आओ जल्दी शेर खान आसपास ही हो सकता है बाहर कहां से जाएंगे वो रहा देखो वो एक पे की ताने से उग रहा है ये जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं ताकि अपनी बद्बू कहीं और फैलाए मैं सोच रहा हूँ कहीं ये औरूम टाइटन तो नहीं है ये सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है ये अपने घर से दूर आ गया खिलने के तीन दीन बाद तक ये बद्बू मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये एक जानवर की सुमने की ताकत को बिल्कुल खत्म कर देता है बातनी लेसन का वक्त नहीं है क्या तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुक्का दो हम बज गए क्या तुम कुछ सूंग पा रहे हो ये तो कमाल हो गया मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पा रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आ गई होगी शेर खान की भी अगर हम फिर कभी शिकार नहीं कर पाए तो क्या होगा मेरे पास एक आइडिया है इतनी जल्दी क्या है बेवर गूफ बनपुदार जानवरों मुझे तुमसे डर नहीं लगता और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खान तो तुम यहा हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ नाला एक नाकर यार और वो पड़बोला पंची कहा है वो मुझे दो बार अपने अलाके में नहीं दिखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए उस पर मैं नजर रखूंगी मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्बू का मज़ा ले पा रहा हूँ कल हम उस बदबुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जील के पास पहुँच गया होगा इसे पहनने के बाद हमें बदबु नहीं आएगी तुभी यकीन है हम दो दिन और नहीं रुख सकते हैं बलू वो कववा जंगल में आ पहुचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बू थोड़ी सी नीमबू जैसी है इस पीले फूल की खुश्बू थोड़ी सी असीडिक है क्या तुम इन में वर आ सकते हो मोगली अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास फूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आकार को देखता हूँ उनके रंग को ये शदान कहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी नीन से जगा दिया है हर जीत को अपने आसपास की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू फैलाने का शौक है क्या हमने उसे पीछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं ये वो नहीं हो सकता किसी भी जानवर से इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रुको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुँच जाएंगे चिंता मत करो मुझे उसके इलागे के पास से एक शौटकट मालूम है ये रहा मेरा फेवरेट हम खुबसूरत है इसके जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसकी जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मोगली, मेरी मदद करो, समझ नहीं आ रहा है, सबसे पका हुआ, आम कौन सा है, वैसे, छू कर देखो, ये वाला जादा मुलायम है, ये जरूर पक गया होगा, चाहो तो इसे खा सकते हो, शक्रिया, ये शच में बहुत स्वाजिस्ट है, वो चारों तरफ बद्बू पहला रह इतनी बद्बूदार नहीं होती, मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडोंगी, इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है, मेरी भी, हमें सावधान रहना होगा, अगर मैं खुद से ही टकरा गया, फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊंगा, फिक देखो, अच्छा शॉट कर था, अब हम खो गए है, मुझे दोश मत दो, ये हरजीत की बद्बू की वज़े से है, हरजीत, तो मजा कर रहे हो, वो मीलो दूर है, हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है, मुझे यकीन है, ये खतरनाक बद्बू मरे हुए जानवरों से आरी है, चुप रहो वर्ना तुम हमें पकड़वा दोगी, मैं उसका अगला शिकार नहीं बनना चाहता, मुझे जल लग रहा है, मुझे जल्दी यहां से बाहर निक तुम में बड़ी हिम्मत है, जो मेरे इलाके में आकर मेरा ही मजाग उड़ा रहे हो, कल्लू कववा आपकी सेवा में हाजर है, शेर खान, आपका नाम जंगल के बाहर भी फ्याल गया है, मैं इस अलाके में रहना चाहता हूँ, इसलिए आपके साथ सौदा करने आया हूँ, मैं आपकी शिकार करने में मदद करूँगा और बतले में आप मुझे बचा हुआ मास खाने देंगे, मैं तुम्हें बताता हूँ कि तुम मेरे किसी काम के नहीं हो, देखा तुमने, शेर खान को सिर्फ एक ही जानवर पर भरोसा है, मुझ पर, मुझ से दूर हो, मरियल सिया कहीं के, ओ अच्छा, बास करो टबाकी, मेरे पीछे आओ, हर जी, लाली और बाला कहां है, वो पचकर भाग गए, पर जरा उन्हें मेरे पास तो आने दो, ये केला तो पुरी तरह सड़ गया है, इसमें तो कोई पत्बू नहीं आ रही है, ये बद्बू हर जी से नहीं आ रही है, उसकी भी सुगने की ताकत चली गई है, ओके, अलग-अलग हो जाते हैं, बगी रक्षा के साथ जाकर लाली और बाला को ढूंडेगा, बलू और मैं जाकर देखते हैं कि ये गंदी बद्बू आखिर कहां से आ रही है, और पंची, वो उपर से दूर दूर तक देख सकते हैं, और उन्हें बद्बू से कोई फर्क नहीं पड़ता, चील, डार्जी, इस तरफ डार्जी, वहां से बद्बू आ रही है, ओ, ठीक है, ये कैसी बद्बू है, मुझो इन भेडियों के बच्चों की खुश्बू नहीं मिल रही, ये बद्बू कैसी है, मैंने कुछ नहीं किया, मालिक, सच में, वो भेडियों के बच्चे कहा है, उन्हें ढूंडना शुरू करो, नालायक, मेरा आफर अभी भी खुला है, बस, आज का खास आफर हाथ से चला गया, तो बहुत बोरा होगा, एक भेडियों के बच्चे के सा सिफ एक ही मौका मिलेगा, ऊपर चड़ जाएए, हम यहां तीसरी बार आ रहे हैं, बताओ गया हमें और कितनी बार आना पड़ेगा, वेल, कहां है वो, हाँ, बताओ पू कहां है, तुम खुद को कलूदी एक्सपर्ट कहते हो ना, तुम्हारा नाम तो कलूदी खट्टू होना चाहिए, वो उच्छे पे हुए हैं, पर मैं भूने ढूंड लोंगा, यही बहतर होगा, वहाँ जट्टर ने के पास कुछ है, वहाँ नीचे है, किसी तरह का बड़ा सा फूल है, जो शुक्रिया चील, यहां से आगे बलू और मैं समभाल लेंगे, मैं जाकर डार्जी को ढूंती हूँ, इस तरफ पकीरा, हम यहां से चोथी बार गुज़र रहे हैं, वो पत्द माश, फियween के बचे, एक जगर तिकडर नहीं बड़ा सकतें के वो रहे हाहे, वहाँ, ठीकसा दो भी तो वा का सानके, जाओ हो रहरे, वहाहां ट्रीकसा तुक्सा बड़ा है, जाओ पीड़िगा कर दो राइटल से राफ सीदें कि राइटल सीदें जाल जाईग ये माइटल कि राइटल अणे़ महानीचे आय कि लाइगे अरे नहीं डाई तरफ नीचे उपर दूसरी तरफ से पीच में से अहां नहीं नीचे नीचे पीच में से तुम अपनी बखवास जल्दी बद करो टुई ठी नहीं जब तुम्रों कोगी मैं रुकूंगी संभाद कर आगी क्या मैं किसी पर पर रोसा कर सकता हूं? मैं कापते स्यार और एक पड़बोले पंची के साथ परस गया मेरे पीछे आओ जल्दी शेर खान आज पासी हो सकता है वहार कहां से जाएंगे? वो रहा देखो वो एक पेड़बोले से उग रहा है यह जरूर नदी में बहकर यहां तक पाँच गया होगा चलो इसे पानी में डाल देते हैं तक कि अपनी बद्बु का नहीं और फैला है मैं सोच रहा हूँ कि यह औरूर टाइटन तो नहीं है यह सुमात्रा का एक बड़ा सा फूल है यह अपने घर से दूर आग गया खिलने के तीन दीन बाद तक यह बद्बु मारता है पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि यह एक जान्वर की सूंगने की पाद्बु मारता है की ताकत को बिलकुल घर कर देता है अचनी लेसन का वक्त नहीं है यह तुमने कहा तीन दिन जल्दी धुका दो यह तो कम बज गया है क्या तुम कुछ सूंग पार रहे हो मैं अब फिर से जंगल की सारी खुश्बूओं को सूंग पार रहा हूं मैं भी कितना अच्छा लग रहा है इसका मतलब बाकी सब की सूंगने की शक्ती भी वापस आगरी होगी अगर हम फिर कभी सिकार नहीं कर पाये तो क्या होगा मैं तेरे पास एक आइडिया है एक तनी जल्दी ग्या है यह वर कुफब बदबुदाओ जान वरो बज़े तुमसे डर नहीं लखना और हमें तुमसे डर नहीं लगता शेर खाग तुम यहाँ हो मेरी नजरों से दूर हो जाओ और नाला एक नाका या और और वो बड़ बोला पंची कहां है वो उसे दो बार अपने अलाके में नहीं देखना चाहिए वो अंजान पंची नजाने कहां से टपक पड़ा हम सब को उस पर नजर रखनी चाहिए ये उस मेरे प्यारे फूल मुझे खुशी है कि मैं फिर से तुम्हारी सुन्दर खुश्च्बू का मज़ा ले पा रहा हूं कल हम उस बद्वुदार फूल के बारे में जानेंगे करीब से वो जरूर जिल के पास पहाच गया होगा इस से पहनने के बाद हमें बद्वु नहीं आएगी तुम्हे यकीन है दो दिन और नहीं रुक सकते हैं बोलू वो कववा जंगल में आप पहुंचा है और चारो तरफ चक्कर लगा रहा है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा इस लाल फूल की खुश्बूश थोड़ी सी नीम भूजा ऐसी है और इस पीले फूल की खुश्बूश थोड़ी सी असी डिक है क्या तुम इन में फर्रक बता सकते हो मोगली अब अपनी आखे बंद करो बताओ ये कौन सा फूल है लाल पाला अब तुम्हारी बारी पीला वाला लाल वाला हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं माना मेरी नाख तुम्हारे जितनी तेज नहीं पर मेरे पास पूलों को पहचानने के लिए अपने तरीके हैं मैं उनके आपकार को देखता हूं उनके रंग को चली बारा यह यह शैतान का रहा चले गए उन्होंने मुझे चार बार अपनी इन से जगा दिया है हर जीत को अपने हास पूलों की सभी चीजों और जानवरों के उपर बद्बू पहलाने का शौक है क्या हमने उसे पिछा चुडा लिया वो खतरनाक बद्बू अभी भी हवा में तेर रही है वो हमसे ज्यादा दूर नहीं हो सकता नहीं यह वो में नहीं हो सकता किसी भी जानवरों के इतनी बुरी बद्बू नहीं आती चलो रोको उस तरफ नहीं जाना है हम शेर खान के करीब पहुंच जाएंगे चिंता मज़त करो मुझे उसके इलागे के पास एक शॉर्ट कर दूर्ट मालूम है यह रहा मेरा फेवर वेड खुबसूरत है के जैसा कुछ भी नहीं सुंगो इसकी जैसा कुछ नहीं इसमें से भी वही बद्बू आ रही है जो वहां आ रही थी मुझे लगता है मेरी नाक बंद हो गई मुझे लिए मेरी मदद करो समझ नहीं आ रहा सबसे पका हुआ अमको कौन सा है वैसे चू कर देखो यह वाला ज्यादा मुला आया में यह जरूर पक गया होगा चाह तो यह से खा सकते हो शक्रिया यह शाष्क में बहुत अधिस्ट है वो चारों तरफ बद्बू फैला रहा है बाला और लालित नहीं है नहीं वो हर्जीत के साथ खेल रहे है खेल रहे है या उसे परिशान कर रहे है हर्जीत जब भी भयांकर बद्बू छोड़ता है तो भी वो इतनी बद्बू दार नहीं होती है मैं अपने बच्चों को कैसे ढूंडूंगी इस बद्बू की वज़े से मेरी नाग बेकार हो गई है मेरी भी हमें सावधान रहना होगा अगर मैं खुद से ही टकरा गया फिर भी अपनी खुश्बू नहीं पहचान पाऊंगा फिक्रमत करो रक्षा बाला और लाली को ढूणने के और भी तरीके है बाला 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 कुच का हो साम् मैं यह क्या ते श्रीको ठारी श्रर भार सकत्राव है और प्राव जात उस व्राव अच्छ शॉट कर था अब हम खो गए है मुझे दो समत दो यह हर्जीत की बद्भू की वज़े से है हर्जी तो मजा कर रहे हो वो मीलो दूर है हम शेर खान के इलाके के बहुत करीब है मुझे यकीन है ये खतरनाग बद्भू मरे हुए जानवरों से आरी है चुप रहो वरना तुम हमें पकड़वा दोगी मैं उसका